This is video number four of magnetism और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं and that is some important terms related to magnetism. इस बात को समझने से पहले मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ कि इसमें हम क्या बेसिकली स्टडी करने वाले हैं। ये हमारा एक मैग्नेटिक फील्ड है। इस मैग्नेटिक फील्ड की जो प्रॉपर्टी होगी ना, ये, ये है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, फाइन। इसके बीच में हम एक मटेरियल को प्लेस करने वाले हैं। ये जो मटेरियल मैं इसके अंदर प्लेस करूंगा, ये तीन तरह के आपको समझाऊंगा। तीन तरह के मटेरियल्स होते हैं मैग्नेटिज्म के रिस्पेक्ट में अगर बात करें तो। मैं डिटेल में बात करने वाला हूं, लेकिन अगर मैग्नेटिज्म के रिस्पेक्ट में या on the basis of their magnetic properties हम उनको क्लासीफाई करें, there are three types of magnetic materials: diamagnetic materials, paramagnetic materials and ferromagnetic materials. मैं अच्छे से लिखूंगा, आप डरना नहीं। Diamagnetic materials, paramagnetic materials and ferromagnetic materials. ये उस तरह का मैग्नेटिक मटेरियल मैंने इसके अंदर प्लेस, कोई मैग्नेटिक मटेरियल मैंने इसके अंदर प्लेस कर दिया, एनीथिंग। अब हुआ क्या, इसको इसके अंदर प्लेस करने से इसके अंदर एक मैग्नेटिज्म डेवलप होता है, इसके अंदर एक मैग्नेटिज्म डेवलप होता है जिसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक इंड्यूस्ड, बी इंड्यूस्ड। और एक वो मैग्नेटिक फील्ड है जो मैंने उसको एक्सटर्नल बाहर लगाया है। इसी तरह से सेम आप इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में भी पढ़ चुके हो। डाइइलेक्ट्रिक्स जब आपने पढ़ा था तब आपने डाइइलेक्ट्रिक्स में ये पढ़ा था कि जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में आप किसी मटेरियल को प्लेस करते हो तो उसका अपना एक इलेक्ट्रिक फील्ड अंडर डेवलप हो जाता है। Same is the case here, यहां पे उसका अपना मैग्नेटिक फील्ड अंदर डेवलप हो जाता है, that is called B induced. और जो मैं लेके आया था, ठीक है, जो मैं लेके आया था that is, that is called, that is called B external, ठीक है, बी ओ लिख दो इसको, ठीक है। बुक में जो मैंने आपको अभी पेजेस सेंड करूंगा उसमें बी ओ लिखा हुआ है। और दोनों ये वेक्टर क्वांटिटीज हैं, आपको बड़े अच्छे से पता है magnetic field is a vector quantity. जो नेट मुझे मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा that will be summation of both. छोटी सी बात यहीं पे कर दूंगा अभी कि जो आपके डायामैग्नेटिक मटेरियल है उसमें जो इंड्यूस्ड है वो इससे उल्टा होता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में होता है और बहुत कम वैल्यू होती है।
पैरामैग्नेटिक मटेरियल में बी इंड्यूस्ड जो है वो बी इंड्यूस्ड जो है वो बी ओ से, बी इंड्यूस्ड जो है वो बी ओ से ज़्यादा होता है, सॉरी उसी डायरेक्शन में होता है, और, और थोड़ी वैल्यू ठीक ठाक होती है, कम वैल्यू होती है, वैल्यू कम होती है, feeble. Feeble magnetism is developed in both diamagnetic materials and paramagnetic materials, but the difference is in diamagnetic materials, in diamagnetic materials जो मैग्नेटिज्म उसके अंदर इंड्यूस होगा उसकी डायरेक्शन ऑपोजिट होगी, होगी दोनों की वैल्यू सेम लगभग, फीबल है दोनों, कम वैल्यू के अंदर इंड्यूस करते हैं, ना पैरा करता है ना डाया करता है, ज़्यादा, हम्म, करते हैं थोड़ी सी मैग्नेटिज्म लेकिन कम करते हैं, ठीक है। तो डायामैग्नेटिक मटेरियल्स जो हैं, डायामैग्नेटिक मटेरियल्स की डायरेक्शन जो है वो अपोजिट होती है किसकी, मैग्नेटिज्म डेवलप करने की। जैसे अगर यहाँ पे ये, ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, तो यहाँ पे उल्टा डेवलप होगा डायामैग्नेटिज्म के केस में, यहाँ साउथ होगा यहाँ नॉर्थ होगा, ऐसा होता है, ठीक है। तो पैरामैग्नेटिज्म के केस में यहाँ नॉर्थ होगा और यहाँ साउथ होगा, फेरो में भी यहाँ नॉर्थ होगा यहाँ साउथ होगा, लेकिन फेरो में वैल्यू ठीक ठाक होती है, इसलिए फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स ही मैग्नेटिक मटेरियल्स एक्चुअली होंगे जो मेरे काम आएँगे ज़्यादातर एप्लीकेशन बेस्ड। बहुत एप्लीकेशन है इसकी, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पूरी की पूरी इसी पे बेस्ड है। अगर इस तरह के मटेरियल, इस तरह की मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ ना होती तो बहुत बड़ी बड़ी इलेक्ट्रिकल मशीन्स नहीं बनी होती। इतनी बात आपसे करूँगा अभी, इससे ज़्यादा नहीं मैं बोल सकता अभी, ठीक है। मैं ज़्यादा अलग ना चला जाऊँ, पहले मेरे को बेसिक बेसिक बात करनी है। मैंने बोला कि इसके अंदर जो मैं देखो अब कंफ्यूजन कहाँ होती है स्टूडेंट को, पहले मैग्नेटिक फील्ड तीन तरह के, एक तो हो गया टोटल अल्टीमेटली सबस्टांस के अंदर, इस मटेरियल के अंदर नेट मैग्नेटिक फील्ड कितना डेवलप हुआ इज बी वेक्टर, ने बी नेट भी लिख सकते हो आप। That will be summation of कि जो तुम लेके आए थे मैग्नेटिक फील्ड बाहर से, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, उस वो मैग्नेटिक फील्ड वो तो है ही है, प्लस जो उसने अपने अंदर इंड्यूस किया, तो दोनों का समेशन। फाइन। डायामैग्नेटिक में माइनस हो जाएगा, वो तुम्हें मालूम है क्यों हो जाएगा, क्योंकि उसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है। इतनी बातें हमें समझ आ रही हैं। फाइन, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े तो हमें क्या, इसमें क्या टर्म्स क्या क्या सीखनी है। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात ये तो मैग्नेटिक फील्ड के बारे में, बी के बारे में मैंने बता दिया। ये जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, आप इस तरह से भी समझ सकते हो। देखो मैं बताता हूँ, मैं एक टीचर हूँ, मेरी एक कैपेबिलिटी है आपको लेक्चर डिलीवर करने की, आपको नॉलेज डिलीवर करने की। मैं इस तरह हूँ, मतलब अगर मैं एनालॉज-, एनालॉजी बनाऊँ तो एनालॉजी है कि मैं एक एक्सटर्नल फील्ड की तरह हूँ जो आया हूँ आपको नॉलेज डिलीवर करने। फाइन। आप इस मटेरियल की तरह हो जिसने वो, जिसने वो नॉलेज लेनी है।
समझ आई बात? जिसने वो नॉलेज लेनी है। तो आप तीन तरह के हो सकते हो, डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक। अगर आपकी ठीक ठाक कैपेबिलिटी हुई लेने की, ठीक है, तो आपका जो, जो आपकी नॉलेज है वो ट्रमेंडसली इंक्रीज करेगी, तुम्हारे में से काफ़ी नॉलेज फ्लो करेगी। एक वो होंगे जिनको, जिनको कम समझ आ रहा है, जिनको पता नहीं चल रहा कि क्या हो रहा है, ठीक है। जो मेरी कैपेबिलिटी है वो हो गया एच, जो तुम्हारी कैपेबिलिटी है अटेन करने की वो है आई, दोनों के यूनिट सेम है। जो एक्सटर्नल की कैपेबिलिटी है वो है एच, जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाया है कि उसकी कैपेबिलिटी मैग्नेटाइज करने की, मतलब मेरी कैपेबिलिटी लोगों को सिखाने की एच। आप मेरी, मैं एनोलॉजी दे रहा हूं, इसको कंफ्यूज नहीं करना, पेपर में लिखने लायक चीज नहीं है ये, ठीक है। एच जो है that is a property of external magnetic field, और मटेरियल जो मैंने उसके बीच में रखा है उसकी प्रॉपर्टी है चीजों को लेने की। तो तुम्हारी प्रॉपर्टी हो गई, तो तुम्हारी कैपेबिलिटी हो गई आई, कि तुम नॉलेज कितना ले सकते हो मेरे से, फाइन। लेकिन जो अल्टीमेटली मुझे बी मिलेगा, अल्टीमेटली जो अंदर मटेरियल के नॉलेज फ्लो करेगी, मैग्नेटिक फील्ड फ्लो करेगा, वो क्या होगा? वो दोनों के कारण होगा। उसमें मेरी कैपेबिलिटीज भी इन्वॉल्व हैं और आपकी कैपेबिलिटीज भी इन्वॉल्व हैं, दोनों की कैपेबिलिटी इन्वॉल्व है। तो I is related to external magnetic field जो, जो मैग्नेटाइज करने आया है, और I is the capability of the material जो मैग्नेटाइज होने आया है। प्लीज जरा ध्यान से सुनना, इतनी कंफ्यूजन है लोगों को इस सब चीज में, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना है। आई और एच इस तरह से आगे, जो इसमें ये बी नॉट और एच रिलेटेड हैं एक दूसरे के साथ, बी नॉट और एच, ठीक है, बी नॉट और एच का आपस में रिलेशन है, बी नॉट और एच का रिलेशन है B naught is equal to mu naught H, दोनों वेक्टर क्वांटिटीज हैं। Mu naught is the permeability of free space, क्योंकि ये फ्री स्पेस में क्रिएट हुआ है ना, जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, तो वो हो गया परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस। जो बी इंड्यूस्ड है, जो बी इंड्यूस्ड है, ठीक है, बी इंड्यूस्ड नहीं, नेट मैग्नेटिक फील्ड, बी उसको बी लिखते हैं, ठीक है, बी, बी नेट भी लिख सकते हैं, लेकिन अभी मैं बी लिख रहा हूं। That is equal to mu into H, कि अल्टीमेटली जो उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड आएगा। ये, ये रिलेशन याद रखना प्लीज, बड़े इंपॉर्टेंट रिलेशन हो गए ये सब, फाइन। अब मैं बोलूंगा जो अंदर मैग्नेटिक फील्ड बना दैट इज इक्वल टू, बड़े अच्छे से सीखना प्लीज, और एक और रिलेशन इन्हीं से रिलेटेड है, आई अपॉन एच। मैंने अभी आई और एच आपको अभी बताया, I upon H is equal to, I upon H is equal to xi M होता है, ससेप्टेबिलिटी। ससेप्टेबिलिटी मैं एक बार दोबारा आपको रिलेट कर देता हूं ये सब चीजें, आप कंफ्यूज नहीं होना। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी है, मान लो 10 वेबर पर मीटर स्क्वायर, तो ये हो गया बी नॉट। फिर एच क्या है, है ना, कंफ्यूजन यहां हो रही होगी आपको कि बी नॉट तो समझ आ गया कि भाई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, एच क्या है? एच है उसकी कैपेबिलिटी मैग्नेटाइज करने की, दैट इज द कैपेबिलिटी कितनी है। मेरी नॉलेज, मेरी नॉलेज 100 है, लेकिन मेरी कैपेबिलिटी कितनी है डिलीवर करने की, इज एच। आपकी कैपेबिलिटी कितनी है नॉलेज लेने की, इज आई। ये एच और आई आपस में सेम है, इनके यूनिट्स भी सेम है। अब ये भी आपस में रिलेटेड है कि भाई तुम एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो बाहर से लेके आए थे B naught, that is equal to, अभी मैंने बताया म्यू नॉट इंटू एच, ठीक है, म्यू के साथ इसका रिलेशन है। और जो बी अल्टीमेटली बी जो एक सबस्टांस के अंदर आएगा, दैट इज समेशन ऑफ उसका अपना जो उसके अंदर इंड्यूस हुआ और प्लस जो तुमने एक्सटर्नल लगाया था, B is equal to mu into H. ये रिलेशन हमेशा याद रखने हैं। तीसरा रिलेशन एक और है, इनका आपस का रिलेशन, ठीक है, कि मैं करने आया था तुम्हें मैग्नेटाइज, तुम होने आए थे मैग्नेटाइज, तो आई अपॉन एच की जो रेशो है वो हो गई क्या, जाई एम। लिखते एक्स की तरह है लेकिन थोड़ा ऐसे डाल देना, ठीक है, ऐसे कर देना इसको, जाई बोलते हैं इसको, जाई एम, ग्रीक लेटर है जाई एम। ससेप्टेबिलिटी लिखा हुआ है आगे सब कुछ। तो इतनी बातें हमें क्लियर हो रही हैं। फिर उसके बाद एक बात बताता हूं, ये म्यू क्या है, this is permeability of, mu naught क्या है, permeability of free space, mu क्या है, परमिएबिलिटी ऑफ एनी मटेरियल। उसको मैंने जैसे आपको वो बताया था परमिटिविटी, रिलेटिव परमिटिविटी, और तीसरा क्या था, परमिटिविटी, ये देखो ना ऐसा था उसमें भी, permittivity of free space, permittivity of any material, relative permittivity. Relative permittivity is equal to होता था permittivity of any space divided by, ये सेम है इधर भी, तो इसीलिए, और इधर से क्या बन जाता, किसी भी चीज की परमिटिविटी हम कैसे निकालते थे, mu naught into, sorry epsilon naught into epsilon R. यहां पे भी वही है, ये, ये म्यू जो है this is equal to mu naught into mu R, ठीक है, ये जाई एम अलग है।
बी और एच का रिलेशन म्यू देता है, आई और एच का रिलेशन जाई एम देता है। ये बातें इतनी आपको पता चली, ठीक है। यहाँ तुम ये सब पढ़ोगे तो तुम्हें ये देखो मैंने बताया क्या, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लेके आए थे, उसके कारण इसके अंदर मैग्नेटिज्म डेवलप हुआ। क्यों हुआ ये लेक्चर अभी अलग है, इससे नहीं घबराना। इसके अंदर अपना मैग्नेटिज्म डेवलप हुआ, इसके अंदर जब अपना मैग्नेटिज्म डेवलप हुआ तो आप देख सकते हो ये, ये north pole south pole develop हो गया, मान लो ऐसे, ठीक है, हुआ तो इसके कारण इसका अपना वो बना मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स। ये किसकी हैं? ये जो अंदर उसके अपने इंड्यूस हुआ मैग्नेटिक फील्ड, तो उसके कारण ये दो देखो नॉर्थ टू साउथ मूव करती हैं, अंदर हमेशा साउथ टू नॉर्थ करती हैं, बताया आपको मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स। तो ये वाली जो अंदर है ना वो बढ़ गई और बाहर वाली कैंसिल हो रही है। देखो ध्यान से देखो प्लीज, अंदर जो है वो प्लस हो रही हैं इसके साथ, बाहर वाले के साथ, और जो बाहर वाली है वो माइनस हो रही है। इसलिए इस तरह से लगता है कि सारी लाइनें अंदर घुस गई, इसने अपने अंदर से सबको जाने दिया। ये अच्छा मैग्नेटिक मटेरियल है, जैसे कंडक्टर होता है करंट को जाने देता है ईजीली, ये, ये, ये मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स को अंदर जाने देता है जो material, that is called ferromagnetic material, अच्छे से जाने देता है। जैसे वहां पे भी तीन कैटेगरीज थी, इंसुलेटर्स, कंडक्टर्स और सेमीकंडक्टर्स, उसी तरह से यहाँ पे भी पैरा, डाया और लगभग वैसा है, बिल्कुल सेम नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से ये मैग्नेटिक मटेरियल्स को अंदर पास होने देता है, दिस इज कॉल्ड। अब देखो ये हो गया एक्सटर्नल बी नॉट, ये हो गया इंड्यूस्ड, और नेट ये हो गया, ये हो गया बी जो हमें अभी दिखाई दे रहा है इसके अंदर। ये जो बी होता है ना उसको मेजर करने का एक और तरीका होता है क्या, कि जितनी लाइंस अंदर दिखाई दे रही हैं मल्टीप्लाइड डिवाइडेड बाय एरिया, जितनी लाइंस अंदर जा रही हैं that is called weber, magnetic lines of force जो अंदर दिखाई दे रही हैं तुम्हें जाती हुई, that is called flux, magnetic flux measured in webers. Divided by area करेंगे तो क्या बन जाता है, टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। ये हमने इसके बारे में बात करनी है, इसकी डेफिनेशंस लिखी हैं मैंने, सब आपको बता दिया, इसको अच्छे से रिलेट करो, आपको एक एक बात समझ आएगी जो मैंने अभी आपको बताई, ठीक है। Magnetic Permeability, परमिटिविटी, ये सब आएगा बता, ठीक है। तो इसके आगे जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये, ये एक रिलेशन है ससेप्टेबिलिटी और आपस में म्यू आर का रिलेशन है एक, बड़े इजीली समझ आएगा आपको। देखो ये लिखा हुआ है, मैंने अभी आपको समझाया ये सब। ये देखो इंड्यूस्ड वाला किससे रिलेटेड है, ये देखो B naught is equal to mu naught H, B I is equal to I तो अंदर की प्रॉपर्टी है तो वो म्यू नॉट इंटू आई, इन दोनों का सम बी एम लिखा है इसने, जिसको मैं बी नेट लिख रहा था, ठीक है, बी एम, ठीक है, B M is equal to ये आ गया, ये भी समझ आ गया। एच कॉमन ले लिया यहाँ से, एच जब कॉमन लोगे तो one upon I plus H आएगा, ठीक है। आई प्लस एच को मैंने बताया जाई एम बोलते हैं, ये आ गया, नथिंग एल्स, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें। ना जाई एम के यूनिट्स होते हैं, ना म्यू आर के यूनिट्स होते हैं, म्यू के भी होते हैं, म्यू नॉट के भी होते हैं, म्यू के भी होते हैं, म्यू नॉट के भी होते हैं, बट म्यू आर के नहीं होते और जाई एम के भी नहीं होते, ससेप्टिबिलिटी के भी नहीं होते। तो it is very very simple. आपको मैंने जो बात अभी समझाई ना, क्या कि एक मैग्नेटाइज करने आया है, एक मैग्नेटाइज होने आया है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो जो प्रॉपर्टीज किससे रिलेटेड हैं, होने से, वो आई है।
जो मटेरियल की प्रॉपर्टी है, मटेरियल जो मैग्नेटाइज होने आया है, तो मतलब आगे जो पढ़ने वाले हैं वो आई से रिलेटेड पढ़ने वाले हैं, हम मैग्नेटाइजेशन से रिलेटेड हम जो मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो जो हम बनाएंगे उस पर आएगा क्लासिफिकेशन ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल्स, ठीक है। तो इसको बहुत अच्छे से पढ़ के रखो, थोड़ा कंफ्यूजिंग टॉपिक है ये, मैं आपको इतनी बात बता देता हूँ। मैंने काफ़ी ज़्यादा देखा इसको आगे पीछे, फिर जाके मुझे पता चला कि this is this is the best possible जो अंडरस्टैंडिंग इससे डेवलप करनी चाहिए आप लोगों ने। Thank you, thank you.